अगर आप भी रोज़ रोज़ आलू वाले रोल और समोसे इफ्तार में खा खा कर तंग आ चुके हैं तो आज कुछ अलग ट्राई करते हैं और ताज़ा ताज़ा सब्जियों से बहुत ही टेस्टी से rolls बनाते हैं। तो बिना देर किए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to tanis kitchen। कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार spring rolls की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसके लिए मैंने एक पैन में लिया है दो खाने के चम्मच ऑयल। अब इसमें डालेंगे एक कप उबली हुई और श्रेड की हुई चिकन। फ्लेम को मैंने मीडियम टू लो के ऊपर रखा हुआ है। अब इसमें डालेंगे गाजर, एक कप बारीक कटी हुई गाजर लेंगे। अब इसमें डालेंगे हरी प्याज आधा कप। फिर इसमें डालेंगे शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, लंबाई में मैंने काट लिया था, एक कप। फिर इसमें डालेंगे बंद गोभी, इसे भी मैंने बारीक काट लिया था, एक कप। इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हम हाई नहीं करेंगे, सब्जियां वरना जल जाएंगी। फिर इसमें डालेंगे पिसी हुई काली मिर्च दो चाय के चम्मच। फिर डालेंगे नमक एक चाय का चम्मच। फिर इसमें डालेंगे सोया सॉस दो खाने के चम्मच। अब इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन्हें सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे, ज़्यादा नहीं कुक करेंगे वरना सब्जियों की जो क्रंचीनेस होगी वो ख़त्म हो जाएगी और उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पर ये तैयार हो चुका है। फ्लेम को ऑफ़ करके इसे साइड पर रख लेंगे। अब लेंगे मैदा दो खाने के चम्मच। इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें पानी ऐड करते जाऊंगी और इसका स्मूथ सा पतला सा पेस्ट बना लूँगी। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं। पेस्ट तैयार हो चुका है, इसे साइड पर रखेंगे। अब लेंगे रोल पट्टी, मैंने यहाँ पर ली है। अब सब्जियों और चिकन की जो हमने फिलिंग तैयार किया है वो इसके ऊपर डेढ़ या दो चम्मच रखते जाएंगे और इसे फोल्ड कर लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक भी और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी सारी लेटेस्ट वीडियोज़ आसानी के साथ मिल सकें। यहाँ पर इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा मैदा लगाएंगे जो पेस्ट हमने तैयार किया ताकि ये खुले ना, और इसे बंद करके रखते जाएंगे। सारे rolls इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। आप सारे rolls तैयार करके इसे किसी भी एयर टाइट डब्बे में रख के फ्रीज़र में एक माह तक के लिए महफूज कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने सारे rolls बनाकर तैयार कर लिए हैं। थोड़े से मैं फ्राई करूँगी, बाकी मैं बाद के लिए रख लूँगी। यहाँ पर मैंने एक पैन में ऑयल गर्म किया है, इसमें rolls को रखते जाएंगे और इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर फ्राई करेंगे। फ्लेम बहुत ज़्यादा हाई नहीं होनी चाहिए वरना अंदर से कच्चे रह जाएंगे, ऊपर से जल जाएंगे। इन्हें प्यारा सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर ये तकरीबन फ्राई हो चुके हैं। अब इन्हें किसी भी प्लेट में निकाल लेंगे। वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि spring rolls की रेसिपी आपको कैसी लगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।